यार मैं मैथ्स को कितना ही कोशिश कर लूँ ना सॉल्व करने की, वो नहीं हो पाता है। कितना ही कोशिश कर लूँ इंप्रूव करने की, वो नहीं हो पाता है। कितने ही क्वेश्चंस कर लूँ, जैसा टीचर्स बोलते हैं वैसा करता हूँ, लेकिन फिर भी मेरा मैथ्स इंप्रूव नहीं हो पाता है। तो आज के टाइम पे बहुत सारे बच्चों का ये प्रॉब्लम होता है कि उनका मैथमेटिक्स इंप्रूव नहीं हो रहा है। और ये प्रॉब्लम आज की नहीं है, ये प्रॉब्लम बहुत सालों से चलती आ रही है बच्चों के बीच में। इवन जब मैं भी छोटा था, जब मैं भी आप लोगों की उम्र में था, तो मेरे को भी ये डिफिकल्टी फेस हुई थी कि मैथमेटिक्स इंप्रूव नहीं हो पा रहा था after putting lot of efforts. लेकिन कैसे मैंने अपना मैथ्स इंप्रूव किया, कैसे बाकी के लोग भी अपना मैथ्स इंप्रूव करते हैं, उसके बारे में आज के सेशन में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। सो सेशन को लास्ट तक जरूर देखना और समझने की कोशिश करना कि कैसे हम मैथ्स को इंप्रूव कर सकते हैं और वो कौन सी चीजें होती हैं जिसकी वजह से हमारा मैथमेटिक्स इंप्रूव नहीं हो रहा है। सो हेलो, हाय, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, की हालचाल, कैसे हैं आप लोग? मैं कुलदीप भंडारी स्वागत करता हूं आपका Vedantu's 9 10 channel पे। एंड आज के सेशन में हम लोग सीखेंगे why I can't improve mathematics, why I am not able to improve mathematics basically, and how I can improve mathematics, है ना। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो। एंड अगर आप में से कोई भी बच्चा इस चैनल पर नया है तो मेक श्योर कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मैथ्स को इंप्रूव करना, तो उन बच्चों को भी पता चले कि कैसे वो अपना मैथमेटिक्स इंप्रूव कर सकते हैं और वो कौन सी गलतियां हैं जिनको वो कर रहे हैं जिनकी वजह से उनका सब्जेक्ट इंप्रूव नहीं हो रहा है, है ना। तो बहुत बेसिक सी चीज से मैं स्टार्ट करूंगा कि कोई भी सब्जेक्ट हमारा इंप्रूव, कोई भी सब्जेक्ट हमारा इंप्रूव क्यों नहीं हो पाता है, क्योंकि हमें उसमें इंटरेस्ट नहीं होता है। जैसे अगर मैं बात करूं बाकी सब्जेक्ट्स की, अगर देखो हर बच्चे का कोई ना कोई सब्जेक्ट फेवरेट होता है। जैसे अगर किसी बच्चे का सोशल फेवरेट है, एसएसटी अगर उसको अच्छा लगता है, मुझे एसएसटी अच्छा नहीं लगता था एक टाइम पे, बट मुझे एसएसटी अच्छा लगा। क्यों अच्छा लगा उस चीज को मैं आप लोगों के साथ शेयर जरूर करूंगा, क्योंकि जब मैं क्लास टेंथ में था ना, मैं सोशल पढ़ता था, तो जस्ट मेरे को ये था कि यार पास होना है इसमें, या फिर उतना इंटरेस्ट नहीं था मेरा। क्योंकि मेरा इंटरेस्ट क्या था, मेरा इंटरेस्ट ये था कि मैंने इलेवन ट्वेल्थ क्लास में पीसीएम लेना है और मतलब उसी फील्ड में मेरे को कुछ चीजें करनी है, तो सोशल बस पास होना है यार, टेंथ तक का ज्योग्राफी वोग्राफी सब सर के ऊपर से जाती थी, है ना। लेकिन जब आफ्टर ग्रेजुएशन या फिर आफ्टर मतलब आ, कुछ टाइम के बाद जब मैंने चीजों जब मैंने आ, आ, कुछ एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करना स्टार्ट किया ना, तो वहां पे सोशल आता है, आपका हिस्ट्री आता है, पॉलिटिकल साइंस आता है, बहुत सारे सब्जेक्ट्स आते हैं। तो वहां पे मैंने ना, अब मुझे उस एग्जाम को क्रैक करना था तो मुझे वो सब्जेक्ट पढ़ना था अपनी नॉलेज के लिए। अब मेरे को एग्जाम मार्क्स नहीं, यहाँ पे मार्क्स नहीं होते ना, यहाँ पे अगर जितना आपका नॉलेज है उस तभी आप उस एग्जाम को क्रैक कर सकते हो। तो जब मैंने उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को पढ़ा, मैंने देखा यार वाह यार ये हिस्ट्री तो बहुत अच्छी है, मतलब बाबर आया था और ऐसे युद्ध हुआ करते थे, महाराणा प्रताप थे और अकबर थे, रियल लाइफ से मैं उस चीज को कनेक्ट कर पाया। और जब मैंने उसको रियल लाइफ से कनेक्ट किया ना, तो मुझे वो चीज समझ में आने लगी। एंड उसके बाद लाइक ट्रस्ट मी, मेरे को हिस्ट्री इतना अच्छा लगने लगा, मैं डेली हिस्ट्री पढ़ने लगा, है ना। It was one of my favourite subject, even still it is one of my favourite subject, है ना। तो सबसे बेसिक सी जो चीज होती है ना, आपको अगर कोई सब्जेक्ट अच्छा नहीं लग रहा, आप उसमें इंप्रूव नहीं कर पा रहे हो, तो उसका सिर्फ और सिर्फ एक यही रीजन है क्योंकि आपको उसमें इंटरेस्ट नहीं है। तो बेटा सबसे पहले आपको क्या करना है ना, उसको उसमें इंटरेस्ट डेवलप करना पड़ेगा। आप ये मत सोचो कि यार मेरे मेरा सौ मार्क्स का पेपर है, मुझे मार्क्स अच्छे लाने हैं। नहीं, आप मार्क्स के चक्कर में सोचोगे ना तो कभी आपका इंप्रूवमेंट नहीं हो पाएगा उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में। आप ये सोचो कि यार ये एक सब्जेक्ट है, मुझे इस सब्जेक्ट में कुछ करना है, मुझे मतलब मुझे इसको पसंद करना है, मुझे इससे प्यार हो जाना चाहिए, है ना। तो वो चीजें कब होती है? वो चीजें तब होती है जब हमें उसमें इंटरेस्ट डेवलप होगा। अब वो इंटरेस्ट डेवलप कैसे होगा? वो इंटरेस्ट वैसे ही डेवलप होगा जैसे मेरा इंटरेस्ट डेवलप हुआ। अच्छा देखो, बहुत सिंपल सी चीज है यार, हम जब किसी इंसान को देखते हैं अच्छा लगता है ना, फिर हम उस उससे मतलब बात करने की कोशिश करते हैं। जब हम किसी से रोज बात करते हैं वो हमें और अच्छा लगता है। जब हम उसको रिलेट कर पाते हैं अपनी लाइफ के साथ ना, तो फिर वो हमें सबसे अच्छा लगता है। तो बस आपको यही चीज करनी है। ये एक सब्जेक्ट है, ये सिर्फ लड़के लड़कियों की कहानी नहीं होती, ये एक सब्जेक्ट और आपकी कहानी भी होती है। ये एक सब्जेक्ट है जो मैथमेटिक्स है, अगर आप इसको खुद से रिलेट कर पाओगे ना, खुद से अगर आप इसको कर पाओगे तो आपको इससे प्यार हो जाएगा और ये आपको सबसे अच्छा सब्जेक्ट लगेगा, ये आपको सबसे अच्छी चीज लगेगी। अब उसको रिलेट कैसे करोगे खुद से? देखो बहुत सारे बच्चे ना सोच ही नहीं पाते कि मैथ्स हमारी रियल लाइफ में कैसे कनेक्टेड है। लेकिन अगर आप अपने चारों तरफ देखोगे ना, हर जगह मैथमेटिक्स है। जैसे अगर मैं फिजिक्स की बात करूं तो यार देखो फिजिक्स में ना, मैं अगर आपको बताऊं, देखो स्विच ऑन किया मैंने और लाइट जल गई, देखो कितना अच्छा होता है। बच्चे भी सोचता है यार हाँ यार लाइट ऑन करने पे क्या हुआ होगा, ऐसा कैसे करंट पास हुआ होगा कि यार ये लाइट सारी की सारी जल गई, है ना। हिस्ट्री की अभी मैं बात कर रहा था, इतने सारे मतलब वो वो रियल लाइफ में, अच्छा यार फिर बच्चा सोचता अगर मैं पहले के जमाने में होता पक्का मैं भी एक ना एक राजा होता और सबको हरा देता, है ना, ऐसे ऐसे हथियार बनाता, ऐसी ऐसी सेना बनाता। तो आप उसको ना रियल लाइफ से कनेक्ट कर पा रहे हो। बच्चों का मैथमेटिक्स को इंप्रूव ना कर पाने का रीजन सबसे बड़ा यही होता है क्योंकि वो उसको सिर्फ कर रहे हैं, वो उसको रिलेट नहीं कर पा रहे हैं अपनी रियल लाइफ से। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं तो देखो हर बच्चा, ये ये हर बच्चे के साथ होता होगा, आप कभी ना कभी किसी ना किसी शॉप पे गए होंगे, कुछ ना कुछ सामान खरीद, पैसे देते हो वापस कुछ रिटर्न मिलता है जितने का, वो बहुत बेसिक सा मैथमेटिक्स है यार। उस टाइम पे हम इस चीज को सोचते ही नहीं है कि यार यहाँ पे मैथ्स का यूज हो रहा है। वो बहुत बेसिक सा मैथमेटिक्स है। अगर आप इस तरीके से चीजों को सोचोगे ना तो डेफिनेटली आपका इंटरेस्ट डेवलप होने लगेगा। आप हर चीज में सोचने की कोशिश करो यहां पे कौन सा मैथ्स लगा है। जैसे जब आप चल रहे हो मान लो, है ना, तो आज इवन आज की बात है, मैं जा रहा था, मैं सोच रहा था यार ये वाला सेशन मुझे लेना है तो मैं कैसे मतलब कौन से एग्जाम्पल्स आपको दे सकता हूँ। मैं जा रहा था, मैं देखा यार कुछ बिल्डिंग्स मुझे दिख रही थी, कहा यार इसमें भी तो मैथ्स है, है ना, इसमें भी तो मैथ्स है। अगर मुझे इस बिल्डिंग की हाइट निकालनी होगी तो कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा, यहाँ पे तो ट्रिग्नोमेट्री का कॉन्सेप्ट लगेगा, है ना। या फिर अगर मैं इस बिल्डिंग की शेप देखूं, यार ये मुझे रेक्टेंगुलर शेप की लग रही, मैथ्स का यूज हो रहा है। तो बहुत बेसिक बेसिक सी चीजें बेटा। अगर जो हम फोन यूज करते हैं यार, ये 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 मेरे दिमाग में अभी एक एग्जांपल आई, ये फोन में यूज कर रहा हूं, रेक्टेंगुलर शेप का है, है ना। ये पानी की बॉटल है, है ना, ये पानी की बॉटल है, ये सिलेंड्रिकल शेप की। तो हर जगह पे Mathematics का यूज होता है, हर जगह पे। अब इस बोतल की हाइट कितनी रखी जाए, कितना एमएल हम इसमें पानी भर सकते, हर जगह Mathematics का यूज है। और जब आप इस चीज को समझ पाओगे ना कि कैसे ये हमारी रियल लाइफ से रिलेट कर रही है, कैसे ये मेरी लाइफ से रिलेट कर पा रहा है, तो आपका डेफिनेटली उसमें इंटरेस्ट डेवलप होने लगेगा। और जब आपका इंटरेस्ट डेवलप होने लगेगा तो आप डेफिनेटली उस चीज को करने लगोगे। देखो, maths is all about your practice. जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आप Mathematics में इंप्रूव करोगे, है ना। तो अगर आप इंप्रूवमेंट करना चाहते हो Mathematics में तो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और आप प्रैक्टिस कब करोगे? जब आपका उस चीज में इंटरेस्ट होगा। तो इंटरेस्ट अगर आपका डेवलप हो गया जब आप इन इन तरीकों से चीजों को देखते हो। अच्छा, मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने आपको बताया था कि कोशिश किया करो कि ऐसी वीडियोस देखो जिसमें मैथ्स को रियल लाइफ से कनेक्ट करने की कोशिश की जाती है, या फिर कुछ ऐसी मूवीज देखो जहां पे Mathematics का यूज होता है। अगर आप करना चाहते हो Mathematics में कुछ अच्छा, तो नहीं करना चाहते तो फिर तो यार क्या ही फिर मतलब <laughs> कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप अपना Mathematics इंप्रूव करना चाहते हो, Mathematics में कुछ करना चाहते हो, क्योंकि देखो बहुत सिंपल सी अगर मैं आपको बात बताऊं ना, अभी आप टेंथ क्लास में हो, आपका ये सिर्फ एक सब्जेक्ट है। आफ्टर your graduation या फिर जब आप बड़े होगे और जब आप कहीं पे आ, कुछ प्रिपेयर करोगे, कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए प्रिपेयर करोगे, चाहे आपका एसएससी हो, बैंकिंग हो, यूपीएससी हो, या फिर कोई भी अगर आप एग्जाम उठा के देख लो, एक्स वाई जेड, कोई भी दुनिया का कोई भी एग्जाम उठा के देख लो, आईआईटी, नीट में तो नहीं होता है, बट आईआईटी, जेई वगैरह में सब जगह, और नीट करने के बाद भी जब आप किसी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए प्रिपेयर करने जाओगे तो वहां पे भी Mathematics का यूज होता है। तो Mathematics एक और और यूज नहीं होता है, बहुत ज्यादा वेटेज भी होती है बहुत सारे एग्जाम्स में, इसकी बहुत ज्यादा वेटेज होती है। तो आपको मैथ्स इंप्रूव करना क्यों है? इसीलिए तो आपको मैथ्स इंप्रूव करना है। और बच्चे ना रियलाइज ना बहुत बाद में करते हैं, जब उनका एग्जाम होता है ना, यार काश मैंने उस टाइम पे मैथ्स को अच्छे से पढ़ा होता। तो अगर आप अभी से इस चीज को समझोगे ना, अगर देखो गाइडेंस अगर आपको अच्छे से नहीं मिलेगी ना, तो आप डेफिनेटली फिर आगे चलकर कुछ नहीं कर पाओगे। लेकिन जो गलतियां हमसे हुई हैं, जो गलतियां हमने करी है, मैं कोशिश करता हूं कि वो गलतियां आप लोग ना करो, है ना। तो इसीलिए मैं ऐसे कुछ टॉपिक्स लेकर आता हूं आप लोगों के बीच में, जिससे मतलब आप उन चीजों को लाइक रेक्टिफाई कर पाओ। तो बेसिकली आपका मैथ्स का इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है, एक चीज तो समझ लो। और आप अगर मैथ्स को इंप्रूव करोगे तो लाइफ में बहुत सारी चीजें आपके लिए बहुत ज्यादा ईजी हो जाएंगी, है ना। तो इंप्रूव करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आपका इंटरेस्ट होना चाहिए। एक बार अगर आपका इंटरेस्ट डेवलप हो गया उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, फिर अब आप उसकी प्रैक्टिस करोगे। अब प्रैक्टिस करते टाइम क्या होता है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी फेस होती है। लेट से अगर मैं आपकी एज की बात करूं, क्लास नाइन्थ एंड टेंथ के ज्यादातर बच्चे यहां पे होंगे, है ना। तो क्या करते हैं हम लोग कि हम लोगों ने एनसीईआरटी से करना सॉल्व कर दिया, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे होते हैं, बहुत सारे बच्चों का ये डाउट होता है, भैया एनसीईआरटी करूं और कौन कौन सी किताबें करूं, आरएस कर लूं, आरडी कर लूं, एग्जाम्पलर कर लूं, ओसवाल कर लूं, सबसे बढ़िया किताब बताओ मुझे जिससे मेरे मैथ्स में पूरे में से पूरे मार्क्स आएंगे, या फिर सबसे बढ़िया वो किताब बता दो जिससे मेरा मैथ्स इंप्रूव होगा। नहीं बेटा, अगर आपका कॉन्सेप्ट अच्छा है, आपका बेसिक नॉलेज अच्छा है, आप उसको रिलेट कर पा रहे हो खुद से, या फिर अगर आप समझ पा रहे हो चीजों को, तो एक ही किताब काफी होती है जो कि होती है एनसीईआरटी। सबसे पहला काम हमें एनसीईआरटी से, जब मैं प्रैक्टिस करने की बात करता हूं तो सबसे पहला काम हमारा होता है एनसीईआरटी का। अब बाकी की जो किताबें बनी हैं हमारी दुनिया में, आरएस हो गई, आरडी हो गई, ओसवाल हो गया, कोई भी किताब आपके पास अगर है तो वो किताब होती है जस्ट फॉर your practice. क्योंकि देखो एनसीईआरटी में हमारे पास लिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं और मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आप सीखोगे। आप देखो थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स में तो क्या होता है ना कि आपने चीजें याद कर ली या आपने चीजों को कॉन्सेप्ट मतलब थ्योरी के थ्रू समझ लिया। मैथ्स में उतना थ्योरी नहीं होता है, आप क्वेश्चंस से कॉन्सेप्ट्स को समझते हो। जब आप कोई क्वेश्चन करोगे ना तो आप उसके कॉन्सेप्ट को समझोगे। इसमें ऐसा नहीं होता है कि पहले मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बता दिया और आपका पूरा का पूरा मतलब वो सॉल्व हो गया, आप दुनिया का कोई भी सवाल आ जाए आप कर लोगे उस कॉन्सेप्ट से। नहीं, ऐसा नहीं होता है। कॉन्सेप्ट सिर्फ आपका बेसिक होता है, बाकी जब आप जितना क्वेश्चंस को करोगे उतना ज्यादा आपका और कॉन्सेप्ट क्लियर होता रहेगा। नए नए क्वेश्चंस करोगे तो नया नया कॉन्सेप्ट आपको सीखने को मिलेगा, अच्छा ऐसा भी होता है। और देखो बहुत सिंपल सी चीज है, चाहे आपके पास कोई बड़े से बड़ा क्वेश्चन क्यों ना हो, उसमें जो बेसिक्स होते हैं वो बहुत ही सिंपल चीजें होती है। अगर आपका वो लाइक कई बार मैं क्लास में भी ऐसे क्वेश्चंस कराता हूं ना, जैसे अगर मैं पॉलिनॉमियल्स की बात करूं, one upon alpha plus one upon beta की बात करनी है, तो वहीं पे अगर नंबर्स होते ना one plus one upon two plus one upon three, ये अगर मुझे सॉल्व करना है तो ये आप लोग बहुत इजीली सॉल्व कर लेते हैं, अच्छा नंबर है ये तो हम कर लेंगे। लेकिन अगर वेरिएबल आ जाते तो हमारा फिर सोचने पे मजबूर हो जाते कि यार क्या करें, वहां पे भी एलसीएम लेना होता है। और ये तो हमने बहुत लोअर ग्रेड में चीजें सीखी है ना, फ्रैक्शन में कोई चीज है उसको एलसीएम लेके सॉल्व करो। तो जब आप इन तरीके से चीजों को सोचते हो ना, अगर आपने सोचने का अपना लेवल उस लेवल का कर दिया है कि यार लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग आपकी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इसमें, कि मैं जो कर रहा हूं ना, मैं किस तरीके से चीजों को कर रहा हूं।
मतलब समझो आप इस चीज को कि यार देखो, अगर नंबर्स होते तो मैं इजीली कर लेता, लेकिन अगर मेरे पास वेरिएबल्स आ गए तो मैं नहीं कर पा रहा हूं। क्यों नहीं कर पा रहा हूं? क्योंकि मैंने सोचा ही नहीं उस तरीके से कि यार ये भी तो एक तरह से नंबर, अब इनकी जगह पे नंबर लिख दो, हो जाएंगी चीजें सॉल्व, है ना। तो आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा और वो सोचोगे आप तभी जब आप बहुत ज्यादा प्रैक्टिस कर लेते हो, जब आप चीजों को प्रैक्टिस करने लग जाते हो। हमने कैसे अपना मैथ्स इंप्रूव किया, देखो अगर टू बी ऑनेस्ट मैं मतलब चीजें मतलब फैक्ट के साथ आपके सामने लाता हूं, जो मैंने पर्सनली चीजें एक्सपीरियंस करी है उन्हीं चीजों के बीच में आपके पास आता हूं। जब मैं आ, लो मतलब नाइन टेंथ ग्रेड में था ना, टिल नाइन्थ मेरा मैथ्स उतना अच्छा नहीं था, एवरेज स्टूडेंट था, ठीक है, बिल्कुल एवरेज स्टूडेंट था मैं। और मुझे किसी ने सजेस्ट किया, वही गाइडेंस की बात होती ना, मुझे किसी ने गाइड किया कि यार एक काम कर भाई, ऐसे काम नहीं बनेगा, अगर तू करना चाहता है, डेफिनेटली कुछ करना चाहता है तो तू एक काम कर, तू रोज मैथमेटिक्स कर। अब यार रोज अगर मैं मैथ्स करने लगता तो फिर मतलब बाकी सब्जेक्ट्स कब करूंगा मैं, है ना। ये आप लोगों का भी क्वेश्चन होगा, भैया रोज मैथ्स करेंगे तो कैसे करेंगे, बट आपको टाइम निकालना पड़ेगा। मैं क्या करता था, आफ्टर my dinner मैं दो तीन घंटे जब तक मेरे को नींद नहीं आ रही मैं तब तक उस चीज को करता था, है ना। वो कहते हैं ना कि सफलता एक दिन में नहीं मिलती, बट अगर ठान लो तो एक दिन जरूर मिलती है। तो आपको भी बस उसी तरीके से चीजों को सोचना है कि यार मेरे को करना है इस चीज को, आज नहीं होगा इंप्रूव, कल नहीं होगा इंप्रूव, बट डेफिनेटली एक दिन मेरा इंप्रूवमेंट होगा। और वो इंप्रूवमेंट आपका तभी होगा जब आप उसमें लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे। तो प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। प्रैक्टिस कब होगा? जब आपका इंटरेस्ट होगा। दूसरी चीज, बहुत सारे बच्चे ये उन्होंने अपने दिमाग में एक ये परसेप्शन बना लिया, मैथ्स बहुत मुश्किल सब्जेक्ट है, वो नहीं हो पाएगा। देखो सारी की सारी चीजें ना हमारे दिमाग की होती है। मैंने बहुत बार एक चीज, एक कहानी आप लोगों के साथ शेयर करी है। मेरे एक सीनियर है, वो कहते हैं कि यार कुलदीप मैं ना आज तक कभी बीमार नहीं हुआ। मैं कहा सर क्या बात करते हो यार, ऐसा हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है, बीमार तो हम होते हैं, ऐसा कोई इंसान नहीं होता है कि जिसकी कभी आज तक तबीयत ही खराब नहीं हुई हो, है ना। वो कहते हैं देखो होती है, बट मैंने अपने दिमाग को ऐसा प्रिपेयर कर लिया ना, मैं अपने दिमाग को बोलता नहीं तेरी तबीयत खराब है ही नहीं, मुझे कितना ही बुखार क्यों ना हो, मैं अपने दिमाग को समझा देता हूं कि तेरी तबीयत खराब नहीं है, और मेरा दिमाग समझता है। मैंने अपने दिमाग को बेवकूफ बना दिया। अब मैं ऐसा फील करता हूं कि मैं, मैं मेरी तबीयत खराब ही नहीं है, मैं पूरा का पूरा काम करता हूं। जब अगर कभी मुझे फीवर भी होता है तो मैं पूरे वही सारे काम करता हूं। तो बस आपको अपने दिमाग को प्रिपेयर करना है, आपको अपने इस दिमाग को समझाना है कि यार मैथ्स एक डिफिकल्ट सब्जेक्ट नहीं है, बहुत इजी सब्जेक्ट है ये। अगर आपने अपने दिमाग में ये चीज बिठा ली कि मैथ्स बहुत इजी सब्जेक्ट है, डेफिनेटली वो चीजें इजी लगेंगी आपको। मैथ्स पहले मुझे भी बहुत मुश्किल लगता था, कई बारी अगर कोई खतरनाक सा क्वेश्चन आ जाता है तो मुश्किल लगता है हमें, है ना, बट वो सिर्फ दिमाग का खेल होता है। अगर आपने उसको इजी समझ लिया ना तो वो इजी हो जाता है। और जितना आप ठंडे दिमाग से, कामनेस के साथ चीजों को सोचोगे, उतना ज्यादा बेटर आपका रिजल्ट होगा।
तो ये कुछ चीजें हैं जिनके बारे में मैं डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ कि कैसे आप लोग Mathematics को इंप्रूव कर सकते हो, कौन-कौन सी वो गलतियां हैं जो आपको नहीं करनी है, जो हम करते हैं जनरली, है ना। तो मैथ्स अपने दिमाग से सबसे पहले ये चीज हटा दो कि मैथ्स एक डिफिकल्ट सब्जेक्ट है ना। मैथ्स बिल्कुल डिफिकल्ट सब्जेक्ट नहीं है। और आप ये सोच लो कि यार आ, हम इजीली इसको कर सकते हैं, है ना। तो आ, एक मतलब मुझे दो लाइनें याद आ रही है, आ, जब फैसला कर लिया हो ऊंची उड़ान का तो क्या कद देखना फिर आसमान का, है ना। आपने अगर ये सोच लिया है ना कि मग, मुझे Mathematics को इंप्रूव करना है, फिर ये छोटे मोटे ऑब्स्टिकल्स लाइक ऑब्स्टिकल्स हमारी लाइफ में आते रहेंगे, लेकिन उनसे आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि यार मेरे से एक क्वेश्चन नहीं हो रहा, अरे हाय राम मैं नहीं कर पाऊंगा। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप डेफिनेटली कर सकते हो और वो चीजें होती भी है। आप टाइम दो उस सब्जेक्ट को, अगर आप करना चाहते हो उस सब्जेक्ट में इंप्रूव तो आपको टाइम देना पड़ेगा, आपको टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, है ना। कहीं पे जब हमारा कोई बिजनेस होता है तो हम जब उसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तभी तो वो हमें प्रॉफिट देता है या तभी तो वो हमें कुछ अच्छे रिजल्ट्स लाकर देता है ना। तो आपको टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, उसमें कुछ इन्वेस्टमेंट देनी पड़ेगी आपको। और टाइम जब आप उसमें इन्वेस्ट करोगे, प्रैक्टिस करोगे क्वेश्चंस की, कॉन्सेप्ट अपने स्ट्रांग करोगे, तो डेफिनेटली आपका मैथ्स इंप्रूव होगा। दूसरी चीज, बच्चे बहुत बार गलतियां क्या करते हैं, वो करते हैं अच्छा टीचर ने हमें समझा दिया अब तो हम फन्ने खां हो गए, अब हम चीजों को सॉल्व करने लगेंगे। नहीं, ऐसा नहीं होता है कभी भी। देखो, कभी भी अगर आप कोई लेक्चर लेते हो ना तो आप सबसे पहले उस पर्टिकुलर को, उन क्वेश्चंस को ही सॉल्व करो, उस उस पर्टिकुलर चीज को सॉल्व करो जो टीचर ने आपको कराया है। मान लो मैंने अगर आज के सेशन में आपको चार क्वेश्चंस कराए तो आप सिर्फ उन्हीं चार क्वेश्चंस को सबसे पहले करो और उसके बाद देखो कि आपकी एनसीईआरटी में या जो भी आपकी रेफरेंस बुक्स है आपके पास उस टॉपिक से रिलेटेड कितने क्वेश्चंस है और मैं कैसे कर सकता हूं, फिर उन क्वेश्चंस को टारगेट करो। लेकिन सबसे पहले चीज ये करो कि जो क्वेश्चंस आपके सेशन में हुए हैं आप उन्हीं क्वेश्चंस को करो, क्योंकि वो आपको समझाए हैं किसी ने, उसका कॉन्सेप्ट आपको बताया है किसी ने, तो वो आपको याद रहेगा, वो फ्रेश रहता है हमारे दिमाग में, अच्छा ये कॉन्सेप्ट है। लेकिन अगर आप अपना तिलस्मी दिमाग यूज करने लग जाओगे ना तो फिर वो चीजें कई बार भारी पड़ जाती है। प्रैक्टिस करो, लेकिन एक सही स्ट्रैटेजी के साथ करो। स्ट्रैटेजी से मुझे याद आया, बहुत सारे बच्चों की स्ट्रैटेजीज ही बहुत गलत होती है, उनका प्लानिंग प्रॉपर नहीं होता है, है ना। तो एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ जब आप Mathematics को करोगे या किसी भी सब्जेक्ट को करोगे, डेफिनेटली आप उसमें इंप्रूव करोगे। आप लिस्ट डाउन, नोट डाउन करो कि यार कौन कौन से चैप्टर्स है मेरे पास, कौन कौन से टॉपिक्स है जो मुझे इजीली कर सकता हूं मैं, जो मुझे इजीली आते हैं, जो मुझे डिफिकल्ट लगता है उसमें थोड़ा ज्यादा टाइम दो, है ना, जो इजी है उसमें थोड़ा कम टाइम दो। कई बार बच्चे क्या करते हैं ना, जो इजी चीजें होती है उसको करने में लगे हुए लगे हुए लगे हुए बस उसको करने में, हाँ ये तो मजा आ रहा है मेरे को इसको करने में, मैं इसी को करता रहूंगा। टाइम दो, इजी चीजों को भी टाइम दो, लेकिन उतना टाइम अपना वेस्ट मत करो उस पर। टाइम देने में और टाइम वेस्ट करने में बहुत थोड़ा सा फर्क होता है। समझदार के लिए तो बहुत ज्यादा फर्क होता है, बट जिनको समझ नहीं आता है उनका बस स्पेलिंग का फर्क है, है ना। तो आप उस चीज को समझो कि मुझे किसमें कितना टाइम देना है और उस चीज में उतना ज्यादा टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है।
जो इजी चीज़ है उसको थोड़ा कम टाइम दो, जो डिफिकल्ट है उसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम अपना इन्वेस्ट करो, ठीक है। तो टाइम की आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, तब जाकर आपका Mathematics इंप्रूव होगा, है ना। डेली आप कोशिश करो कि आप मैथ्स कर सको। मैंने कई बार आपको बताया भी है, तीन तरह के students होते हैं, एक जिनको मैथ्स बिल्कुल नहीं आती है, एक जिनको मैथ्स थोड़ा बहुत आती है, और एक जो Mathematics में बहुत अच्छे होते हैं। तो जो बहुत अच्छे हैं वो थोड़ा कम टाइम देते हैं, जो बिल्कुल एवरेज है वो थोड़ा उनसे ज़्यादा टाइम देते हैं, और जो बिल्कुल बिलो एवरेज बच्चा है जिसको Mathematics बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है तो उसको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है अगर आप कुछ करना चाहते हो मैथ्स में। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यार आप सबको मतलब करना ही करना है, वो हर बच्चे का अपना एक इंटरेस्ट होता है, हर बच्चे का अपना एक सोच होता है कि उसको क्या करना है लाइफ में। लेकिन अगर आप करना चाहते हो तो आपको उसमें टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा। नॉर्मल बच्चा अगर दो घंटा Mathematics कर रहा है और अगर आपको Mathematics में कुछ करना है और आप बहुत मतलब मेरे को समझ ही नहीं आता, तो आप चार घंटा दो, छह घंटा दो। टाइम नहीं दोगे तो चीजें नहीं हो पाएंगी, टाइम दोगे तो चीजें होंगी, है ना। सो यस गाइज, ये सारी की सारी चीजें थी, है ना, जो मैंने कोशिश करी आप लोगों को समझाने की कि कैसे हम अपना मैथ्स इंप्रूव कर सकते हैं और क्यों हम अपना मैथ्स, मतलब वो कौन सी गलतियां हैं जिनको हम करते हैं अपने like throughout the year, throughout the journey of the subject, है ना, कि हम क्यों नहीं इंप्रूव कर पाते हैं उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में। तो मैंने आपको बताया क्यों इंप्रूव नहीं कर पा रहे हो आप लोग और कैसे आप उसको इंप्रूव कर सकते हो। सो I hope आप लोगों को ये सेशन अच्छा लगा होगा दोस्तों, एंड अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लगा है सो मेक श्योर कि you should hit the like button, and अगर आप इस चैनल पर नए हो तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। बाकी अब हम मिलेंगे किसी अगले दिन किसी अगले कहानी के साथ। आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको सेशन कैसा लगा, एंड अगर आप लोगों की कोई फरमाइश है कि भैया इस टॉपिक पर लेकर आओ कोई सेशन, तो डेफिनेटली मैं उस टॉपिक पर भी कोई सेशन ज़रूर बनाऊंगा, है ना। तो this is all about for this session guys. अब हम मिलेंगे किसी और दिन किसी नई कहानी के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, thank you so much.